और हम कह रहे हैं आपको बार बार कि हमें छेरो मत हमें छेरोगे तो हम छोड़ेंगे नहीं आपने तो आज अंगडाई देखी है लड़ाई तो आपको देखनी बाकी है जुल्मी कब तक जुल्म करेगा सत्ता के गलियारों से अब जर्रा जर्रा गुंज रहा है पडिवर्तन के नारों से निर्वाचन आयोक का थोड़ा स्वरूप बदल जा रहा है इलेक्ष्टन कन्विनियन्स फॉर इंडिविजियल हो गया है वेक्तिगत सुविला के लिए निर्वाचन का आयुजन करना है मतलब हर तरह से जब हम काम से फारीग हो जाए एक राज का चुनाओ का प्रचार समाप्त हो जाए तब एक दिन के आराम के पश्चाथ फिर दूसरे राज की ओर चले यही है इलेक्ष्टन कन्विनियन्स फॉर इंडिविजियल इसी आई बारतिय जनता फार्टी के बड़ा इमांदान नित्वा है उनका नाम है बाबुलाद मरांदी अग्या वो तो जो कपड़ा भी पैंटे हैं अग्या वो इतने ही मांदार है किसे से मांग के इन पैंटे आए और उन्होंने यहां तक कुटूव मिनार तक कर रिजर्व करके रख लिया जो मुझे जानकरी मिली है कि भारत परियेटन और दिल्ली परियेटन अब कोई दर्शक को खुदूमिनार जाने नहीं दे रहा है क्योंकि वो आरक्षी थे बाबुलाल जी के लिए कि कब बाबुलाल जी आ जाएंगे, कब उस पे चड़ जाएंगे, कब वहां से खुद जाएंगे हम लोगों को मालूम है कि पिछले बार भी हिमाचल और गुजुरात का चुनाओ कि घोष्टा अलग-अलग समय पर की गई थे लेकिन मत गनना एक ही दिन की गई थे इस बार भी उसकी पुनावित्ती थी हम लोगों को ये भी मालूम है कि गुजुरात चुनाओ कि घोष्टा तब की गई जिसकी आशनका हमने कल जटाई थी कि आदर्निय प्रधान मंत्री जी का पिछले बारह महिनों में बारह बार गुर्जुरात जाना और अंतिम समय में लगातार तीन दिन रहना और उसके बाद लोट कर आना फिर अनफॉर्चुनेटली कल राच्किय शोक था इसलिए उसकी घोष्टा की आशनका हमने कली रेक्ति की आज होगी वही सच साबित हुए लगवग एक महिने के अंतराल में क्योंकि 14 अक्टूबर को हिमाचल की घोष्टा की गई जहां पर 17 अक्टूबर को नोटिफिकेशन हुआ और 12 नवंबर को वहाँ पर निर्वाचन होना है इसके पहले नौर दस तारिक को प्रदान मंत्री जी हिमाचल प्रदेश में दो दिनों पर अपना चुनावी सभाय करेंगा तद प्रद्शाद 12 को मत्दान होगा और गुजरात का जो पहला फेस का जो एक तारिक को होना है उसकी नोटिफिकेशन 14 तारिक को की जाएगी मैंने इसके पहले भी कहा था कि निर्वाचन आयोक का थोड़ा स्वरूप बदल जा रहा है इलेक्ष्टन कन्विनियन्स पॉर इंडिविजियल हो गया व्यक्तिगत सुविदा के लिए निर्वाचन का आयोजन करना मतलब हर तरह से जब हम काम से फारीग हो जाए एक राजिका चुनाओं का प्रचार समाप्त हो जाए तब एक दिन के आराम के पश्चाथ फिर दुसरे राज की ओर चले यही है इलेक्ष्टन कन्विनियन्स पॉर इंडिविजियल इसी आई मतलान एक और पांच को होगा और आठ को ही फलाफल आएगा ही माचल जैसे छोटे और हमारे जैसे सुदूर वर्ती इलाकों में जो मतदान करेंगे पहाडों में जंगलों में उनको लगभग एक महिने तक केवल भारती जन्तापाटी के को लाभारती बनाने के लिए एक महिने का इंतजार करना पड़ेगा अपने फलाफल का क्योंकि बारत तारी को वो मतदान कर देंगे और आठ डिसंबर तक टोहते रहेंगे कि हमारा जन्ताप्रतिनी भी कौन है यह इसलिए किया जाता है एक सो बिरासी सिट है गुजरात में दो चरन में चुनाव हो रहा वहाँ पर भी सक्ताइस एस्टी सिट है और हमारे यहाँ पर इक्यासी बिलानसवा का सिट है हमारे यहाँ पर भी अठाइस एस्टी सिट है लेकिन हम लोगों का चुनाव पांच चरन में होता है गुजरात का चुनाव दो चरन में होता है इस खेल को समझना परेगा कि किस तरह से अब निर्वाचन को मैनिपुलेट और मैनेज किया जा रहा है अब ये केवल एक कंसिक्यूशनल प्रोसेस है बोलके इसको निभाना पड़ता है अन्यथा कुछ दिनों में शायद ये भी हो जाएगा कि काहे को चुनाव करना है किसी प्राइबेट एजनसी से सर्वे करवा लगते है और उस प्राइबेट एजनसी को जो जितने पैसे से हायर करेगा उसका उतना वोट उप परसंटेज भी आ जाएगा और सिट भी आ जाएगा और सरकार भी बन जाएगा आगी वासियों को केवल और केवल खिलोना बनाना यहां देख रहे किस प्रकार से चीज़े सामने आई गुजुरात में पिछले पांच वर्षों में डलितों के साथ और आदिवासियों के साथ जिस प्रकार से दुर्वेवार किया गया वो सब के सामने हैं चाहे वो बनास कांठा का हो चाहे वो वलोड्रा का हो सारी चीज़े हम लोगों को याद हैं और यहां पर भी जिस प्रकार आदिवासियों मुख्य मंतरी को परशान किया जा रहा है उसी तरह गुजराद के आदिवासियों को भी दलितों को भी क्योंकि उनके भी तेरा रिजर्व सीट है उनको भी उसी तरह से परशान करने का काम किया जा रहा है हम लोगों ने इस बार निश्टे किया कि यह जो आइडिन्टिफाइड जो 40 सीटे है जो 27 ट्राइबल सीट है और जो 13 कि इनको इंटेंसिफाइड करके हम लोग किस प्रकार से भारती जन्ता पार्टी का रवया आदि वासी जनप्रतिनिद्यों के प्रति रहता है जलित जनप्रतिनिद्यों के तरफ कि और रहता है कि उसको एक्सपोज करने का काम करेंगे अठाइस तारिक को कि पिछले महिने कि यह तै हुई थी कि मानिय मुख्यमंत्री 36 गड़ जाएंगे आदिवासी महुत्सम में उसके बावजूद कि इडी के दुआ एक समोन आज के तीथी की घोष्टना की है कि हम इडी के जाच में किसी प्रकार की बाधा नहीं डालना चाहिए आज मानिय मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमको समोन क्यों करते हैं हमारी गल्सी है तो गिरफ्तार करो मुख्यमंत्री का दाइत मुख्यमंत्री इस राज के प्रतिव उतरदवाई है उनका एक एक दिन एक एक घंटा इस राज के हिट के लिए समर्पित उनसे बगैर उनका शिलूल जानकर इस तरह से एक नेरेटिव सेट करना यह हमको लगता है अच्चन्त दुखद और सही तरीका नहीं है कि बारतिय जनता पार्टी के बड़ा इमांदान नित्वा है उनका नाम है बाबुलाद मरांदी और जो कपड़ा भी पहनते हैं कि वह इतने ही मांदार है किसे से मांग के ही पहनते है और उन्हों ने यहां तक कुतुब मिनार तक कव रिजर्व करके रख लिया है जो मुझे जानकारी मिली है कि भारत परियटन और दिल्ली परियटन अब कोई दर्शक को कुतुब मिनार जाने नहीं दे रहा है क्योंकि वो आरक्षीत है बाबुलाल जी के लिए कि कब बाबुलाल जी आ जाएंगे कब उस पे चढ़ जाएंगे कब वहां से कुद जाएंगे वो आज कल हम लोगों को पाठ परा रहें ट्वीटर से चिरिया उड़ा कर चिरिया को उड़ाने काम आप कर सकते हैं एक सम्मौन से जो आक्रोशित होकर हजार कारिकर्टा आज यहां पर उपस्तित हुए वो इस बात का संकेत है कि जो साजिश रचने का काम किया जा रहा है उसका किस प्रकार से मुकाबला होगा गाओं गाओं में टोला टोला में प्रखंड और जीलों में स्वाटा स्पूर्ट कल भी हम लोग जब बात कर रहे थे यह बात बार बार आ रही थी हम लोगों ने कहा कि कारिकर्टाओं में आक्रोश बहुत है हम भी यह आक्लन नहीं कर पाए कि हज्जारों की संख्या में लोग अपने आप आ जाएंगे आनन फनान में यदि पार्टी का कोई आधिकारी करिकर्ण होता तो स्टेज बनता माइक की विवस्था की जाती लेकिन आनन फानन में टेंपो पर हम लोगों को साउंड सिस्टम लगवाना पड़ा आधे घंटे के अंदर किसी तरह टेविल खड़ा करके एक स्टेज बनाना पड़ा क्योंकि कारिकर्टाओं में आक्रोज था वो अपने नेता को सुनना चाहते थे नेता से मिलना चाहते थे कि आखिर हम लोगों ने गल्टी क्या की कि 40 साल लडने के बाद 20 साल के बाद जब हमें पहचान मिलने की बात आई जब खत्यान की बात आई जब OBC को 27 प्रतिशत की बात आई जब ओल्ड पिंशन स्किम लागू हुआ सर्वजन पिंशन स्किम लागू हुआ बच्चियों के ट्रैफिक रोकने के लिए उनके खातों में 40 हजार रुपे दे कर सावित्री भाई फुले के नाम पर उन पर योजनाई चलाई गई जो कूरिती थी हर्यादारू की परंपरा की उसको रोकने के लिए फूलो जानों आशिरवाद योजना चलू किये गए युवाओं को विदेशों में भेजा जाने लगा पढ़ाई के लिए सीधी नौक्रिया दी जाने लगी खिलारियों को जे पी एससी से लोगों को नौक्रिया दी जाने लगी 32 साल के बाद क्रिशी विभाग में नौक्रिया दी गई सीधे तोर पर हमारे पुलिस कर्मी भाईयों को सीपियल का लाब जिया गया इतना इतना बड़ा गलती हम लोग कर बैठे कि इनको बरदास्त नहीं हो पा रहा है यही कारकरताओं में छोप था यही आक्रोश था जो आप लोगों ने आज देखा और हम कह रहे हैं आपको बार-बार कि हमें छेरो मत हमें छेरोगे तो हम छोड़ेंगे नहीं आपने तो आज अंगराई देखी है लड़ाई तो आपको देखनी बाकी है जो निर्णा एक लड़ाई दोहजाब चौवीस में लड़ी जाएगी कि जिसके बाद आप इस राज में कहीं के भी नहीं रहोगे भारतिय जनता पार्टी का एक-एक जनप्रति ने दी चाहे वो सारवजनिक मंच हो या वेक्तिक अत्ताओर पर हम लोगों से मिलकर हो जो यहां का मूल वासी है जो यहां का अधी वासी है वो दुखी है क्योंकि भारतिय जनता पार्टी के जो मनुवादी सोच वाले लोग है वो लोग इस राज सरकार को अस्तिर करना चाहता है इसलिए आज मुख्यमंत्री जी नहीं भी कहा और हम लोग भी इस प्रण को दोवराते हैं कि गुजरात का 27 सेट और 13 सेट यह 40 सेट में हम भाजपा के असली चरित्र को जो कहते थे थे ना चाल चरित्र और चहरा उसको उजागर करने का काम करें भाजपा का चाल भाजपा का चरित्र और भाजपा का चहरा यह हम लोगों ने आज गुजरात चुनाओ के बाद इस बात को कंसिव भी किया और अफजर्ब भी किया कि अब हमारा यह दाई तो बंगता है कि हम इस बात को करें आज इतना ही आप लोग से कहना था कोई यदि सवाल आपके है मानिय मुख्यमंत्री के द्वारा उनकी सारी कारिक्रम की सुचना इडी को जा चुकी है और उसके अदावा हमारे पार्टी की ओर से और मानिय मुख्यमंत्री की ओर से हम लोग विदी परामर्श भी ले रहे हैं है कि आगे की कारवाई हमें क्या करती है आज के जमाने में चिरिया उन्राना हम लोग भी जानते हैं और यहां से एहमदाबाद की दूरी को भी लापना जानते हैं वो हमारा फेज था दो हजार उन्रीस का और वो फेज फिर आने वाला है कहां गुजरात में गुजरात में भी आएगा ज्हारकन में भी रिपीट होगा और आपको यह विश्वास है कि मतलब अलग अलग फेज में कराने में गुजरात में काई फेक्ट पड़ेगा हिमाचल के इस तरीके का किया जा रहा है निश्ची तोर पे गुजरात का यदि हिमाचल के साथ में क्लब करके चुनाओ होता तो भारती जनता पार्टी ग्रेट लूजर होती ऐसे भी हिमाचल वो हारने वाले हैं वहां की परंपरा भी रही है और गुजरात में उनको बहुत बड़ा छती जो होने वाला है क्योंकि जिस प्रकार से पिछले कोवीड मैनेजमेंट की बात कर ले चाहे अभी अभी का जो आप लोग देखे होंगे जो घरी बनाने वाली कंपनी को पूल बनाने का काम दे दिया गया तो यह जो छोब है लोगों में गुजरात का वो इस बार पड़िवर्तन करेगी विवेकानन्द विद्यामंदर स्कूल एक CVSC अफलिएटेड इंग्लिस मेडियम कोड़ स्कूल है हम सिक्षा के साथ संसकार देते हैं कर देते हैं